बाबा का धावा के मालिक बुजर्ग कांता प्रसाद को तो आप जानते होंगे हो सकता है आप में से बहुत से लोग ये नाम सुनकर उन्हें पहचान गए हो और जिनें नहीं पता उन्हें हम बता देते हैं दरसल दिल्ली में बाबा का धावा चलाने वाले बाबा का नाम कांता प्रसाद है और कांता एक बार फिर सुर्खियों में है मगर इस बार उनके सुर्खियों में आने का कारण कुछ और है क्योंकि पहले लॉक्डाउन के बाद सोचल मीडिया में चाय कांता प्रशाद ने आफी मदद मिलने के बाद मालीय नगर में एक रेस्टराउंट खोला था मगर दूसरे लॉक्डाउन में बाबा का नया रेस्टराउंट बंध हो जाने के कारण बाबा कान्ता वापस बाबा का धावा पर आ गए नमस्कार आदाब मैं हूँ हमिद सैफी और आप देख रहे हैं टाइम 24 नियूज आज बाबा अपने धावे को फिर से चलाने लगे हैं दोस्तो बाबा का धावा एक बार फिर चर्चा में बना हुआ है कोरोना की पहली लहर के दौरान हुई तालाबंदी के बाद यूट्यूबर गौरफ वासन दौरा अक्टूबर 2020 में जिस बाबा का धावा का वीडियो बना कर सोशल मीडिया पर डालने के बाद बाबा जहां रातो रात देश और दुनिया के करोडों लोगों के बीच मशूर हो गए थे कोरोना की दूसरी लहर में बाबा को एक बार फिर अपने पुराने धावे पर लोटना पड़ा आपको बता दें कि 2020 में गौरफ को वीडियो में बाबा का अंता परसाद अपने धावे पर खाने की बिक्री ना होने की वज़ा से दुखी होकर अपनी समस्या बता रहे थे इतना ही नहीं दर्द सुनाते हुए बाबा रो तक दिये थे वीडियो को लोगों ने सोशल मीडिया पर जोरो से वाइरल किया और कांता परसाद की मदद के लिए लोगों के भीड मालविय नगर इस्तित बाबा के धावा पर जुटने लगी नेता से लेकर अभी नेताओं ने बाबा का धावा के समर्थन में टूइट किये और उनकी मदद के लिए लोगों को आगे आने के लिए प्रेरित किया बताया जा रहा है कि बावा को सहायता के रूप में 40 लाग से जाधा रूपे मिले थे दो महीने के अंदर बावा कांता परसाद ने 5 लाख उर्पे लगा कर मालविय नगर में अपने पुराने धावे से कुछ ही दूरी पर एक रेस्टरांट खोला वहाँ पर एक कुक, वेटर और सिक्योरिटी के लिए CCTV कैमरे लगाए गए मगर समय का पहिया फिर घूमा और हजारों लोगों ने आ गया कर जिस कांता को धावे से निकाल कर रेस्टरांट तक पहुँचाया था वक्त ने उसे रेस्टरांट से वापस धावे पर पहुचा दिया जानकारी के मताबिक लागत के अनुसार खर्चा ना निकलने पर बाबा ने फरवरी पंदरा को अपना रेस्टरांट बंद कर दिया और वापस अपने उसी पुराने धावे पर पहुच गए जानकारी के अनुसार रेस्टरॉंट का मासिक खर्च लगबग एक लाख रुपे था जबकि औसत मासिक विक्री कवी 40,000 रुपे से अधिक नहीं हुई कांता परसाथ के खर्चे में 35,000 रुपे रेस्टरॉंट का किराया 36,000 रुपे तीन करमचारियों की सेलरी और 15,000 रुपे राशन बिजली और पाने के लिए शामिल था हाला कि रेस्टरॉंट पर धीरे धीरे गिरहाकों का आना कम होता गया और रेस्टरॉंट का खर्चा बढ़ने लगा इसके बाद बाबा को अपना रेस्टरॉंट बंद करना पड़ा एक न्यूज साइट से ली गई जानकारी के अनुसार दिल्ली में कोरोना संकर्मन को रोकने के लिए लगतार लगाए गए लोकडाउन की वज़ा से बाबा को 17 दिलों के लिए पुराने धावे को बंद करना पड़ा और इससे उनके धावे की विक्री प्रभावित हुई है कुल मिलाकर बाबा एक बार फिर लोगों से सहायता की आस लगाए बैठे हैं मगर अब यूट्यूबर उनकी मदद के लिए आगे आने के लिए तयार नहीं है ना तो कोई विडियो रिकॉर्ड कर रहा है और ना ही कोई वायरल कर रहा है दोस्तों दिल्ली वाले बावा के धावे को लेकर आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं वीडियो अगर पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करके शेयर कर दे और चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूले फिलहाल इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार आदाब प्रेजानल को सब्सक्राइब करे और हाँ बेल आइकन दबाना बिलकुल न भूले